हालो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टो माई यूटीब चैनल नेगी स्वामली उत्राखन देखिया आज आप लोगों के लिए ब्यूटिफुल सा डिजाइन लेकर आएं यह आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं लेडिस काडिगन में भी आप इसका अप्लाई कर स स्लाईयों का यह डिजाइन है इस सरीके से तो यह एक पैटरन यहां से यहां तक का है और यहां से यहां तक है दूसरा पैटरन है तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना तो अभी तक करकर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्र 6 फंदे उल्टे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, दागा पीछे करेंगे, अब यहां पर हमें ट्विस्टिंग करनी है, चार फंदों पे, जैसे यह दो फंदे हैं, इनको ट्विस्ट इस तरीके से करना है, यह जो पहले पीछे वाला फंदा है, इसे पहले बनाना है, तो य इस से अगे लेकर, इस तरीके से कर सकते हैं, और फिर, आगर ऐसे नहीं करना चाते हैं, तो इसे, या आप इसे इस सरीके से बना सकते हैं, इसके इससे पहले बना भाद में इस compart Lux 도 यहां पर 2 फंदे को यहां पर आगे साझाका बैक साइट से बनाएंगे यह देखे, यह हमने इस तरीके से डाली, पहले इसे हम बनाया, फिर आगे वाले फंदे को हमने इस तरीके से बना लिया, तो यह हमने चार फंदे ट्विस्ट कर लिये हैं, फिर से दुबारा ट्विस्ट करेंगे चार फंदों को, फिर से देखे, यह वाला फंदा जो है पीछ स्टिछ से बनाएंगे निए विए यह सच बनाएंगे लिए तो देखिए किस सरी के बनाएं ने ये स्टिछ था चैह उल्धे धर उल्टें चार फंदों में ट्विस्ट किया तो सब्सक्राइब तो 10 कि यह था मत डोंटें जाए ममस ह Catholics फिल्टे करने के बाद फिन यहाँ ट्विस्ट करना है पेहले इस तरीके से लहा है इसे बनाया फिर आगे वाले फंदे को बनाया फिर यहां पे यह वाला जो फंदा है हमारा इसे बनाया पहले और इसे इसे इस तरीके से पहले इसे बनाया फिर यह आगे वाला फंदा इसे बनाया तो इस तरीके से यहां पे हमारे दो फंदेगे और दो फंदेगे चार फंदे हो गए फिर से ट्विस्ट करेंगे पिर से इसे प्यागे को पहले बनाएंगे है कि दीकेसे अ कि इसे बाद में असे से पीछे साइट सिस्क में पीछे वाले प्यागे इसलिवादे को इस तरह के से बैक से आएंगे और इसे बाद में अब धागा आगे फिर से लास्ट में यह हमारे दो-दौचार शे बंदे उल्टे एक दो-धिंचार-पाँच-छे इसलिवादे इसलिव बनानी है जो फंदे हमें जैसे दिख रहे हमें वैसे ही बनाने हैं जैसे यह वाले हमें हमें 6 फंदें सीधे दिख रहे हैं तो यह 6 फंदें सीधे बनाएंगे यह सचका फंद पीछे करेंगे एक दो है तीन चार पांच और यह हमारा लास्ट छे स्के बाद चार फंदे यह उल्टे थे एक दो तीं चार फिर से ये वाले twisting के 4 फंदे एक, दो, तीन, और ये चार इसके बाद यहां पर हमारे यहां 6 फंदे सीधे थे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, यहां से यहां तक हमारा pattern रिपीट होगा फिर 6 फंदे सीधे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, अब यहां हमारे 4 फंदे ये वाले उल्टे, 1, 2, 3, 4, फिर से ये वाले 4 फंदे उल्टे, 1, 2, 3, 4, अब यहां पर धागा आगे करेंगे, पिछे करेंगे, 6 फंदे, 2, 3, 4, 5, 6, अब यहां इस्टिच का फंदा, तो यह 1st रो और 2 रो हमारी इस तरीके से बनेगे, इसके बाद 3rd रो और 4 रो, 3rd रो हमें बिल्कुल सीधी बनानी है, और 4 रो हमें उल्टी बनानी है, तो 3rd और 4 में कम्प्लीट कर लेती हूँ, उसके बाद 5 रो से स्टार्ट कर जाते हैं इसके फिफ्ट रो में, फिफ्ट रो में देखी किस तरीके से करना है, फिर से यह फंदा हमारा एस्टिच का, अभी जो फर्स रो थी उसमें हमने यहां पे 6 फंदे उल्टे बनाय थे, अब हम यहां पे 5 फंदे उल्टे करेंगे, 2, 3, 4, 5, इसके बाद धागा पी साइड से इस तरीके से हमें ट्विस्ट करने है, अब बीच में हमारी यहां दो फंदे और आ गए हैं, जिसे हमें उल्टा बनाना है, अब यहां پर हमारे फंदे उल्टे बढ़ते चले जाएंगे, फिर से यह यह त्विस्टिंग करेंगे, यह सरीके से एक, दो, इस साइड से यह बैक साइड से हमें इस Отरह इक से समय लेकर चार पंद हैँ इसके यूज है इसके ऊत्तुπαस कोफ़ियों ॡविख पर पज टो पी strat के रिपीट करेंगे फिर से पांच फंदे उल्टे एक दो तीन चार पाँच यहां पर धागा पीछे फिर इने ट्विस्ट करेंगे तो तरीके से कर सकते हैं आपको जो जादा एजी लगए आप वह तरीका आजबा सकते हैं तो यह दिखिए इस तरीके से यह चार फंदे हमने ट्विस्ट कर लिए इसके बाद दो फंदे हमाने बीच में उल्टे आ गए इसके बाद फिर से यहां ट्विस्टिंग करेंगे चार फंदों पर इस तरीके से दो फंदे यह हुगे और यह बैक साइट से एक तो यह हमारे यह वाले ट्विस्टिंग हो गए अब देखें यहां पर हमारे दो चार पांच पांच पंदे उल्टे एक दो तीन चार पांच यह एस टिश का फंदा इस तरह की से है छटी स्लाई जैसे हमें दिखाई देरे फंदे हम वैसे ही इसको बना लेंगे तो मैं सिक्स हमारी सिक्स रोव चुकी है इसके बाद सिक्स रों के बाद हमें यहां पर सेवंन्त और नानी है और उल्टी बनानी है तो मैं और यह दोनों रू मना लेती हूं उसके बाद की तो यह देखिए एट थ्रो मनिया कंप्लीट हो चुकी है अब हम इसकी नाइं थ्रो पर आ गए है नाइं थ्रो देखी किस तरीके से करनी है एस्टिश का फंदा फिर यहां पर हमारे अब चार फंदे उल्टे एक तो तीन चार यहां पर ट्विस्टिंग करेंगे इन दो फंद इंधे और डिवाले फंदे यहां से पहले पहस क कि दो माटमीस की तरीकस्ति है बेया है यहां पर हम ने पींदे बनाया तैब हमारे हैं एक दो in ken चर चार हां जीत हमारे इस तरीके से घटे हो गए हमारे पर फिर से ट्विस्ट करेंगे central कि यह यह दो फंदे और यहारे से कि इसके बाद चार फंदे पिर हां उल्टे एक दो तीन चार अब देखिए हमारा फिर से रिपीट पैटर्न है चार फंदे फिर उल्टे एक तो तीन चार लागा पीछे करेंगे यहां ट्विस्ट करेंगे इन फंदो को हुए इस तरह से दो फंदे ऐसे तुिस्ट के फिर से इन दों को वैशंक से इस तरह से यहां ट्विस्ट करेंगे है कि चार पंदें त्विस्ट हो गये अब यहां पर बीच में आमारे चार फंदें उल्ट wears a 1-2- ile-2-3-4 धांगा पीछे करेंगे फिर से फिर इने हिए अन्य में इस सरी की से मैं प्रिस्ट करने हैं नुद्म इस सरी के से पीछे वैलिमन इस सरी के स Changing ऑर इस ऊ weapons अने को मार डिली इस सरी के बियुई नहीं में होने को हमारे दागा आगे चार फंदे एक दो तीन चार फंदे ये उल्टे एस्टेश का फंदा सरीके से तो यह हमारी 9th रो कंप्लीट हो चुकी है इसके बाद 10th रो में हमें उल्टी सलाई जैसे हमें दिखने फंदे वैसे बनानी है 11th रो हमें सिधा सिधा बनाना है और 12th रो में उल्टा बनाना है तो मैं 12th रो तक बना लेती हूं उसके बाद 13 रो दिखाऊंगे 12th रो हमेरी हां कंप्लीट हो चुकी है आगे इसकी 13 रो पे अब यहां पर 13 रो में देखिए पहला फंदा यह स्टिच का अब यहां पर में तीन फंदे उल्टे एक तो तीन तीन फंदे उ पहले और इसे बाद में नेंगे चैर पना होगये अब यहां पर हमारे सेंट्र में छे फंदे उल्टे आएंगे भेख साईट से मिसमेश कर इस फैर्फम में is वाले चुनित फैर को पहले आ कि इसके बात फिर से आपह देखिए एक तो यहां दो तीन फैर कि बूर्फ पिर से ट्विस्ट करेंगे कि इस तरी के से दो फैर कि गौन दे इन दो फंदो को इस तरीके से अब यहां पर हमारे सेंटर में फिर से 6 फंदे उल्टे एक दो तीन चार पाँच छे लागा पीछे फिर से ट्विस्ट करेंगे इस तरीके से इन दो फंदो को ट्रिस्ट करेंगे इस तरीके से अब यहां पर लास्ट में तीन फंदे उल्टे एक तो तीन लागा पीछे एस ट्रिश का फंदा इस तरीके से तो अब देखिए यहां पर हमारे यह जो है थर्टीन रू हमारी कंप्लीट हो चुकी है 14 रू हम बना लेते हैं जो फंदे हमें जैसे दिखाई दे ले हम वैसे बनाएंगे इसमें तो देखिए पहला फंदा इस तरीके से यहां पर हमारे तीन फंदे सीधे एक दो तीन चार पंदे यह उल्टे एक दो तीन चार बीच म चार, पांच, छे, उसके बाद चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार, फिर ये तीन फंदे, एक, दो, तीन, ये तीन फंदे सीधे, तो इस तरीके से हमारी 14 रो पूरी कम्प्लीट ऐसे ही करेंगे, 15 रो फिर से हमें वैसे ही बनानी है, पूरी सीधी और 16 रो ये देखे हैं, हमारी 16 रो पूरी कम्प्लीट हो चुकी है, 17 रो पर आ चुके हैं, देखे 17 रो में, ये फंदा एस्टिच का, फिर से यहां पर हमारे दो फंदे, उल्टे, फिर से वैसे ही ट्विस्टिंग करेंगे, इस फंदे को हम पहले, और इस वाले फंदे को बाद में इस तरहीकर से मिलएंगे, इसे बात साईट से पहले और इसे बाद में, यहां पर आप हमारे जो फंदे हैं, यहां पर आप दो फंदे रह गए हैं तो यहां आप आठ फंदे उल्टे आएंगे, एक, दो, तीन चार पाँच छे साथ और ये आठ दागा पीछे करेंगे यहां तुपस्ट करेंगे इन चार फंदों पे ये फ्रेंट साइट से और ये बैक साइट में इस तरीके से अब ये देखे यहां पर हमने दो फंदे उल्टे किये थे दूसरा पैटर्न स्टार्ट होगे धागा पीछे फिर से ट्विस्ट करेंगे ये फ्रेंट साइट से इस तरीके से और ये दो फंदे बैक साइट से इसकी बाद फिर से हमारे आठ फंदे सेंटर में एक दो तिन चार पांच छे साथ आठ धागा पीछे ये वाले फंदे को पहले ट्विस्ट करेंगे इसे और ये बैक साइट से इस तरीके से फिर से दो फंदे उल्टे एक दो या स्टिच का फंदा ऐसे उल्टी स्लाई हमें जो ये हमारी नेक्स ट्रो है 18 इसको हम वैसे बनाएंगे जैसे अब तक हम बना रहे थी जब फंदे जै पूरी स्लाई सीधी बनानी है और ट्वंटी थो हमें पूरी बनानी है तो मैं ट्वंटी थो तक बना लेती हूं उसके बाद आपको 21 दिकाऊंगे तो देखिए हमारी ट्वंटी थो कंप्लीर हो जोकी है यहां से यहां तक अब आगए इसके हम 21 रो में पहला फंदा हमारा खाल गया स्टीच का इसके बाद अब हमारे यहां पर एक दा यह ही है जो पुल्ड़ा एक बना यहां से फिर ट्रेस्टिंग स्टार्ट हो जाएगी पहले फ्रेंड साइट से इस बने को और इसको बनेंगे फिर बैक सैट से इन दो फंडों को इस से सीधा बनाएंगे पिर करेंगे और 10 बंदें उलटे एक तू तीन चार पांच छी साथ आठ नो और ये 10 इसके बाद फूद आ का पीछे फिर इंहां ट्विस्ट करेंगे पहले यह वले फ्रंट वले फंदे को इसको फरंट से इस तरीके से बनाएंगे फिर इसे बेक शेट से पीछे वले हमारे सर्फ दो फंदे रह जाएंगे यह पर से ट्विस्टिन करेंगे रिबीट पैरन स्टार्ट हो गया पर एक अंगे रिपीत पैरन स्टार्ट होऔर यह तो यह हमने प्रेंटu साइट ने और यह बैक ए इन दू फंदो को इस तरीके से जारी पंदे हमने इस सरीके से किये तागा एक दू तीन चार पाँच छे शाट आठ नौ दस ये दस में हमने यह उल्ले बना है इस तरीके से दागा पीछे करेंगे अब देखें यहां पर एक दो तीन चार चार फंदों में टिस्टिंग करेंगे पहले यह फ्रेंट वाले फंदे को इस तरीके से फिर बैक साइड से ये दू फंदे ये चार फंदे इस तरीके से इसके बाद धागा आगे करेंगे ये वाला फंदा हमारा उल्टा और ये एस्टिच का फंदा तो इस तरीके से 23 रो हमारी complete हो चुकी है 22 रो हम जैसे फंदे हमें दिख रहे हैं वैसे से बना लेते हैं इस तरी पर 23 रो जो है सीधी और 24 रो उल्टी बनानी है तो इसके बाद मैं 25 रो दिखाते हूं कि कैसे बनाने है ये 24 रो हमारी यहां पर complete हो चुकी है तो देखिए लास्ट हमारी 25 रो ये देखिए ये वाला फंदा जो है ये स्टिच का है अब यहां कोई उल्टा फंदा नहीं है ह हम यहां सीधा हमें ट्विस्टिंग देनी है इस तरीके से दो फंदे हमने इस तरीके से ट्विस्ट किये इसके पाद यह वाला बैक सेट से इस तरीके से ट्विस्ट करेंगे अब यहां सेंटर में जो है हमारे बारा फंदे उल्टे पनाने दो तीन चार पाच छे साथ आठ नो दस ग्यारा और यह बारा इसके बाद फिर से यह ट्विस्टिंग देनी है पहले इस फंदे को हम बनाएंगे फिर इस तरीके से बना लेंगे फिर यह बैक से इस फंदे को पहले बनाएंगे और इसे बाद में अब देखिए यहां पर भी हमें सिधा पैट divide step करना है जिआ पर हमें कोई रिटा फंदा नहीं बनाना तो पहले इस बने को हम इस तरीके से ट्विस्ट करेंगे ऐसे देगे किस विस तरीके से फिर से सेंटर में हमारे यहां पर बारा फंदे उल्टें एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा यहां पर फिर से यहां पर ट्विस्टिंग करेंगे इस वाले फंदे को इस तरीके से हम पहले बनाएंगे फ्रंट साइट से और इसे बाद में फिर बैट साइट से यहां पर हमें इस वाले फंदे को बनाना है फिर इस वाले फंदे को इस तरीके से एंड स्टेच यह हमारा इस तरीके से है तो यह 25 रो मारी कंप्लिट हो चुकी ह 26 में बना लेते हूं उसके बाद दिखाते हूं तो यह देखिए 26 रो बनाने के बाद मैंने इसमें एक स्लाइशी थी और एक उल्टी स्लाइश जो है 27 और 28 रो कंप्लीट कर लिए तो यहां से लेकर यहां तक हमारा 28 रो में यह देखिए बहुत जल्दी बनने वाला डिजाइन भी है और इसे कोई भी बना सकता है बिगनर्स भी इसे बना सकते हैं बहुत ही इसी डिजाइन है तो आज का डिजाइन आप लोगों कोई पसंद आया होगा अगर पसंद आये तो प्लीज चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और ज्यादर से ज्यादर शेयर कीजिए बेल आइकन को भी आपको क्लिक कर लीजेगा ताकि जो भी मैं न्यू वीडियोस डालू उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए थैंक यो सुमच